नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपकी सेवा में। अच्छा, इससे पहले हमने क्या क्या पढ़ लिया है? हमने पढ़ लिया है total number of factor, even number of factor, odd number of factor, और फिर prime number, prime number, prime number, prime factor कितने हैं, और sum of total factor, sum of even factor, sum of odd factor, ये सब पढ़ लिया। अब बात करता हूँ एवरेज फैक्टर का, इनका एवरेज, एवरेज कितना होगा, एवरेज ऑफ फैक्टर पढ़ते हैं। तो देखो ये तो आसानी है, कुछ अलग नहीं है, थोड़ा सा समझ आओ बस। आपने एवरेज तो जाना ही, एवरेज कैसे होता है, एवरेज बराबर क्या होता है, टोटल सम जो है और नंबर होता है ना। कोई एवरेज कैसे निकालते हैं, जैसे कोई नंबर दे रखे होंगे बहुत सारे, उनका सम करो और कितने वो नंबर हैं उससे डिवाइड करो। अब मैं फैक्टर का सम की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ मैं फैक्टर का सम ले लूँगा, फैक्टर का सम जो हमें निकालना आ, आ गया है, और नंबर ऑफ फैक्टर भी निकाल दूंगा जो हमने निकालना आ गया है। ठीक है, एक छोटा सा नंबर लेते हैं सिक्सटी, मैं बोल दूंगा सिक्सटी के फैक्टर का एवरेज क्या होगा। ठीक है, सिक्सटी के जितने फैक्टर हैं उनका एवरेज क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे देखो, सबसे पहले मुझे इसके प्राइम फैक्टर में तोड़ना पड़ेगा। ये कैसे तोड़ूंगा मैं इसे, छः गुणा दस मतलब तीन गुणा दो गुणा तीन गुणा दो गुणा पाँच, तो मतलब दो की पावर दो, तीन की पावर एक, पाँच की पावर एक, चार तिया बारह, बारह पंद्रह साठ होता है। ठीक है, अब सबसे पहले मैं सम निकाल लूँ या नंबर ऑफ फैक्टर निकाल दूँ, जो मर्जी। नंबर ऑफ फैक्टर यहाँ निकालते हैं, नंबर ऑफ फैक्टर तो हमें कैसे निकाला है, इसको प्लस वन करके, तो कितना हो जाएगा, तीन गुणा यहाँ पे प्लस वन दो और प्लस वन दो, तीन दूना छः, छः दूना बारह, तो हमारा नंबर ऑफ फैक्टर तो आ गया बारह, ट्वेल्व। अब हमें निकालना है सम ऑफ फैक्टर, तो सम निकालना है हमें, तो कैसे करेंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे, दो तक जाएंगे, दो की पावर जीरो प्लस दो की पावर एक प्लस दो की पावर दो, तीन, तीन के लिए तीन की पावर क्या है, वन है, तीन की पावर जीरो से स्टार्ट करेंगे और तीन की पावर वन तक, और पाँच के लिए पाँच की पावर जीरो, पाँच की पावर वन। ठीक है, अब देखो कितना हो गया ये, चार छः सात, चार दो छः और एक सात, सेवन ये हो गया। कितना हो गया ये, तीन और एक चार और पाँच और एक छः, ठीक है। तो मतलब मुझे इसे भाग देना है, इसे ये सम निकला हमें, अब गुणा करने की जरूरत नहीं है, सीधे निकाल देता हूँ। एवरेज क्या बोला मैंने, फैक्टर का सम निकालना है और नंबर ऑफ फैक्टर से डिवाइड कर देना है। फैक्टर का सम निकल गया, इतना होता है, कितना होता है, सात गुणा चार गुणा छः होता है। और डिवाइड किससे करना है, नंबर ऑफ फैक्टर बारह से डिवाइड करना है। बारह से डिवाइड करूँगा, ये कटेगा दो बार, ये कटेगा दो बार, और सात गुना चौदह मेरा क्या आ जाएगा, एवरेज आ जाएगा उनका, ठीक है। इस तरह से हम कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और हमारे पास क्या है, अच्छा प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर। इसके बाद हम बात करते हैं प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर, मतलब फैक्टरों का, फैक्टरों को गुणा करके जो क्या क्या मिलेगा, सारे जितने फैक्टर हैं उन्हें गुणा करके कितना मिलेगा। ये मिटा देता हूँ मैं। अब ध्यान दो, इसी सिक्सटी को लेते हैं, जैसे साठ है, ठीक है। अब मैं साठ के फैक्टर करता हूँ, पहले साठ के सारे फैक्टर करते हैं। साठ का फैक्टर एक वन होता है, साठ का फैक्टर एक दो होता है, एक तीन होता है, चार भी होता है, पाँच भी होता है, छः भी होता है। साठ एक ऐसा नंबर है जो देखो one two three four five six आगे की ऐसी संख्याएं सब, मतलब सिक्सटी और उसके ऊपर एक सौ बीस वगैरह, इन सब का एलसीएम सिक्सटी होता है। और आगे चलते हैं, दस होता है, उसके बाद बारह होता है, और पंद्रह होता है, और बीस होता है, तीस होता है, और सिक्सटी तो होता ही होता है, ठीक है। ये सिक्सटी के फैक्टर होते हैं। अब ध्यान दो ज़रा, अगर मुझे बोला है इनका, इनको गुणा करके मेरा क्या निकलेगा, ठीक है, इनको गुणा करके क्या निकलेगा, ठीक है। अब देखो मुझे इन्हें आपस में गुणा करना है, दो गुणा तीन जो भी करना है आपस में गुणा करना है, ठीक है, इन्हें गुणा करना है। तो देखो कैसे करूँगा मैं, ध्यान दो, पहले मुझे इन्हें गुणा करना है सबको। ये तो बोला उसने product of factor, product of factor का मतलब क्या है, इन सबको गुणा करना है, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर, इन सब गुणा करना है। मैं ऐसे तो नहीं कर पाऊँगा, एक काम करता हूँ मैं जोड़े बना लेता हूँ। सिक्सटी वन जा सिक्सटी, तो एक जोड़ा ये बन गया साठ, तीस दो गुणा दो साठ, एक यहाँ से मिल गया। तीस गुणा तीन गुणा तीस, तीन गुणा बीस कितना हो जाएगा साठ, एक यहाँ से मिल गया। पंद्रह गुणा चार, पंद्रह चौके साठ, एक यहाँ से मिल गया। और बारह पंद्रह साठ, एक यहाँ से मिल गया। और दस का साठ, एक यहाँ से मिल गया। अब आप नोटिस कर रहे होंगे एक दो तीन चार पाँच छः, छः आया, तो मतलब साठ की पावर कितना आया, छः आया, ठीक है। अब ये है कितने, one two three four five six seven eight nine eight, बारह होंगे, ट्वेल्व, क्योंकि मैंने जोड़ा बनाया है, जोड़ा बना के मेरा काम बना है, ठीक है। तो मैं एक काम इस बात से मैं ये समझ सकता हूँ, अगर मैं इनका नंबर निकाल दूँ और इनका नंबर निकालना मुझे आता है, नंबर ऑफ फैक्टर निकालना मुझे आता है, साठ का नंबर ऑफ फैक्टर निकालूंगा तो बारह निकलेगा, तो बारह वो मुझे निकालना आता है, तो उसका आधा करके उसकी पावर लगा दूंगा तो उतना मेरा आंसर हो जाएगा। ये देखो ना, साठ की पावर छः, तो मैं सीधे सीधे बोल सकता हूँ x की पावर एन बाई टू इसके लिए हो जाएगा। x वो नंबर जैसे सिक्सटी और n नंबर ऑफ क्या फैक्टर बारह, नंबर ऑफ फैक्टर कितने, नंबर बारह है ना, साठ का निकालो यहाँ पे, कैसे निकालेंगे हम, साठ कैसे करेंगे, छः कितना तीस और तीस और दो, तीस और दो मतलब छः पाँच दो, और छः में दो की पावर चार, तीन की पावर एक और पाँच की पावर एक, कितना हो गया आठ, नहीं नहीं नहीं, दो की पावर दो होगा, ठीक है, चार, चार तीन बारह, बारह पंद्रह साठ, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। अब देखो कितना हो गया ये, कितने कैसे निकलेगा, इसका नंबर ऑफ फैक्टर कैसे निकलेगा, इसमें एक प्लस वन तीन गुणा, इसमें एक प्लस वन दो और गुणा दो, तीन दूना छः, छः दूना बारह, नंबर ऑफ फैक्टर निकला। नंबर ऑफ फैक्टर का आधा करना है तभी तो छः निकलेगा, तो बारह बाई टू किया तो सिक्सटी की पावर सिक्स जो हमारा निकलेगा वही हमारा क्या होगा, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर हो जाएगा। कोई क्वेश्चन देगा सीधे सीधे तुम्हारे पास, जैसे, जैसे इससे पहले हमारे पास दो सौ चालीस के फैक्टर का गुणा, गुणा कितना होगा, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कितना होगा दो सौ चालीस का, तो हमें मैंने निकाला था इससे पहले दो सौ चालीस के नंबर ऑफ फैक्टर कितना निकला था, नंबर ऑफ फैक्टर निकले थे हमारे आई थिंक ट्वेंटी निकले थे, शायद मैं गलत नहीं हूँ तो बीस निकले थे। तो मुझे सीधे इसका बोलेंगे प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कितना हो जाएगा, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर तो कितना हो जाएगा दो सौ चालीस की पावर बीस बाई टू मतलब दस, दो सौ चालीस की पावर कितना टेन, तो यही मेरा आंसर हो जाएगा दो सौ चालीस की पावर दस, ठीक है, ये भी आप समझ गए। अच्छा एक और चीज़ है, ये मिटा देता हूँ। आई होप आप समझ रहे होंगे, नहीं समझ रहे होंगे तो कमेंट कर सकते हो और दोबारा वीडियो को देख सकते हो, दोबारा वीडियो देखने से हो जाएगा, फिर भी अगर समस्या हुई तो बता देना। अब एक और चीज़ समझते हैं ज़रा, फिर समाप्त कर देते हैं, वीडियो फिर से लंबी हो रही है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, जैसे उसने पूछ लिया कि कोई नंबर है, इसके फैक्टर में कितने परफेक्ट स्क्वायर हैं और perfect Cube हैं, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेगा वो कि जैसे कोई नंबर दे दिया उसने, हंड्रेड ही दे दिया मान लो, उसने बोला इसमें कितने परफेक्ट स्क्वायर और perfect Cube हैं, तो हंड्रेड देख लेते हैं एक बार, एक दो चार पाँच दस बीस पच्चीस फिफ्टी और हंड्रेड, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो इसमें कितने परफेक्ट स्क्वायर हैं, तो एक तो ये है, ठीक है, और एक ये है, और एक ये है, और एक ये है, ये परफेक्ट स्क्वायर है ना। तो परफेक्ट स्क्वायर कितने निकले, चार निकाल गए। अब perfect Cube की बात करूँ तो perfect Cube तो एक भी नहीं है, perfect Cube एक भी नहीं है। तो उसने वो पूछ लेगा कि परफेक्ट स्क्वायर कितने होंगे, तो परफेक्ट स्क्वायर कैसे निकालूंगा मैं, पहले तो मैं इसे ब्रेक करूँगा, टू की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू, ठीक है, ऐसे ब्रेक हो जाएगा। अब परफेक्ट स्क्वायर के लिए पावर को मैं टू से डिवाइड कर लूँगा, इसकी पावर टू, इसकी पावर को टू से डिवाइड करूँगा, इसकी पावर को भी टू से डिवाइड करूँगा। टू से डिवाइड किया तो क्या बचेगा, वन, और उस वन में वन प्लस कर देना है ये इसके कारण, क्योंकि एक ये भी है ना, इस, इसलिए इसमें एक वन प्लस कर देंगे, तो यहाँ से मिलेगा वन प्लस वन। अब यहाँ से ही मुझे कैसे टू बाई टू कर देना है, मुझे स्क्वायर निकालना है तो वन मिलेगा और उस वन में वन ऐड कर देना है, तो वन प्लस वन तो कितना हो जाएगा ये, देखो दो ये हो जाएगा और दो ये हो जाएगा, तो चार हमारा आ जाएगा परफेक्ट स्क्वायर। क्या बोला मैंने, पावर को टू से डिवाइड करना है और प्लस वन कर देना है। मान लो पावर टू से डिवाइड नहीं होती है, किसी की पावर थ्री होती है, टू से डिवाइड किया तो दो ही कम दो तो होता ही है, तो जितना हो जाए उतना, बाकी जो छूट जाए छूट जाए, ठीक है, बाकी पॉइंट फाइव हो रहा है तो उसे हम छोड़ देंगे, ठीक है, हम सिर्फ वन लेंगे। जैसे सपोज that सात हो, सात को डिवाइड करेंगे तो तीन दूना छः होता है, तो तीन हम लेंगे और हम बाकी छोड़ देंगे, और प्लस वन तो हमें करना ही है, और तीन एक चार हो जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही दो गुना दो चार। अब मैं Cube की बात करूँगा, अब मैं इसी दो को तीन से डिवाइड करना है, तीन को दो से डिवाइड करूँगा क्या निकलेगा मेरा, बताओ, तीन को दो से डिवाइड करूँगा तो जीरो निकलेगा, तो जीरो प्लस वन कर देंगे हम, क्योंकि वन तो हमें करना ही है हर केस में। अब मुझे उसका भी निकालना है, दो बटे तीन, तीन से डिवाइड करूँगा, तीन से डिवाइड एक, एक बार होता तो तब होता जब तीन होता या चार होता, एक बार तब होता, पर ये नहीं हो रहा, भाग जा ही नहीं रहा है, तो जीरो आ जाएगा। तो कितना हो जाएगा, जीरो और प्लस वन हो जाएगा। तो कितना हुआ, यहाँ से वन यहाँ से हुआ और वन यहाँ से, वन इंटू वन, तो वन एक perfect Cube होगा इसमें। और आप ढूंढो जरा वन perfect Cube कौन होगा, ये वन ही तो है, वन परफेक्ट स्क्वायर भी है, perfect Cube भी है, वन की पावर फोर भी वन होता है, वन की पावर फाइव भी वन होता है, तो वन सब कुछ है। समझो बात। तो इस तरह से हम perfect Cube perfect square निकाल लेंगे, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन लेते हैं, जैसे टू की पावर नाइन, थ्री की पावर सेवन और फाइव की पावर फोर है, ठीक है। इसमें बोल दिया जैसे कि क्या निकालो, कितने परफेक्ट स्क्वायर हैं और कितने perfect Cube हैं, निकालते हैं परफेक्ट स्क्वायर। तो सबसे पहले क्या बताया मैंने, इस नाइन को टू से डिवाइड करना है, तो नाइन को टू से डिवाइड किया कितना आ गया, तो चार आ गया, और चार प्लस वन कर देना है, चार प्लस वन, ठीक है। मैंने क्या बोला, जैसे नाइन है ना, नाइन को दो से डिवाइड किया तो साढ़े चार आ रहा है वैसे, तो उससे कम लेना है, ठीक है। फिर सात को टू से डिवाइड किया, थ्री प्लस वन, तो कितना, थ्री प्लस वन। अब ये चार है, चार को टू से डिवाइड किया, टू प्लस वन हो जाएगा, कितना, टू प्लस वन, तो कितना हो गया ये, पाँच चार और तीन, पाँचों को बीस, बीस तिया साठ। तो इसमें परफेक्ट स्क्वायर जो ये पूरा होगा, इसके जो गुणनखंड होंगे, फैक्टर होंगे, उसमें परफेक्ट स्क्वायर कितने होंगे, सिक्सटी होंगे, ठीक है। अब perfect Cube, perfect Cube की बात करते हैं, perfect Cube कितने होंगे। तो मैंने अब क्या बोला, तीन से डिवाइड करना है, थ्री से डिवाइड किया थ्री, तो यहाँ पे three plus one, three plus one हो जाएगा। इसको डिवाइड किया टू प्लस वन, कितना, टू प्लस वन। इसे डिवाइड किया थ्री वन जो थ्री और फिर वन प्लस वन, ये हर जगह वन एक्स्ट्रा होना ही होना है प्लस में, ठीक है। तो कितना हुआ, चार तीन और दो, चार तीन बारह दूना चौबीस, तो ये हमारा टोटल क्या जाएंगे, perfect Cube आ जाएंगे, ठीक है। अगर कोई नंबर है जैसे तीन सौ साठ, तो इसको पहले इस रूप में हम तोड़ेंगे, फिर उसके बाद हम ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। जितनी पावर है उसमें दो से डिवाइड किया स्क्वायर के लिए प्लस वन किया, और Cube के लिए तीन से पावर में डिवाइड किया और प्लस वन किया, ठीक है। जैसे ये कितना हो रहा था, ये छत्तीस गुणा दस है, तो मतलब कितना है, छः छः, दो की पावर दो, तीन की पावर दो और दो गुणा पाँच, तो मतलब कितना हो गया ये, दो की पावर तीन, तीन की पावर दो और पाँच की पावर एक। इसे हम अगर हम बोलेंगे इसमें कितने परफेक्ट, इसके फैक्टर में कितने परफेक्ट स्क्वायर हैं, तो हम बोल देंगे तीन को पहले दो से डिवाइड किया होगा, तो कितना बचा एक, एक प्लस एक कितना हो गया, दो, एक और दो से डिवाइड किया एक और एक और एक दो, फिर से दो, यहाँ भी, अब यहाँ पे जीरो प्लस वन हो जाएगा और वन, गुणा में है ना ये, दो तीन चार और एक पाँच, पाँच क्या होंगे, परफेक्ट स्क्वायर होंगे। अब मैं perfect Cube की बात करूंगा, यहाँ से तो वन प्लस वन टू होगा, यहाँ से वन और यहाँ से भी वन, क्योंकि तीन से डिवाइड करूँगा जीरो आएगा, ठीक है, और प्लस वन, तो कितना हो गया यहाँ पे टू हमारा निकल जाएगा, perfect Cube निकल जाएगा, ठीक है। अब एक चीज़ और ध्यान रखना, थोड़ा छोटी सी चीज़, ये तो हो गया, ये निपट गया हमारा सारा। और थोड़ा जल्दी में अगर लगा होगा, जल्दी में पढ़ाया है तो बता दे रहा हूँ फिर से, दोबारा वीडियो दोबारा दोबारा देखिए, और फिर भी समस्या होती है तो मैसेज कीजिए, हो जाएगा, सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी, ठीक है। और अंतिम बात समझ लो एक बार, कॉमन फैक्टर होता है एक, ठीक है, क्या होता है, ठीक है, कॉमन फैक्टर्स। कॉमन फैक्टर क्या होता है, अब मैंने ये आपको बताया है, आपने रिमाइंडर थ्योरम अगर ढंग से पढ़ा है तो मैंने आपको बताया है कि अगर ए की पावर एन और प्लस बी की पावर एन हो तो इसमें कॉमन फैक्टर क्या होगा, तो इसमें एक फैक्टर ए प्लस बी होता है if, if, uh, n odd number हो तो। बताया था ना मैंने, अगर ये पावर ऑड में है तो एक ये फैक्ट, एक एक उसका फैक्टर हो जाएगा। जैसे मैंने किया था ए की पावर थ्री प्लस बी की पावर थ्री, बताया क्या होता है, एक प्लस बी और, और यहाँ कुछ और, तो ये फैक्टर हो गया उसका एक। तो इसीलिए बोल रहा हूँ ए की पावर एन प्लस बी की पावर एन हो तो उसका एक फैक्टर ये होगा यदि एन ऑड नंबर है तो। या हम बोल सकते हैं ए ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन और इसका ए माइनस बी एक फैक्टर होगा यदि एन क्या हो, ऑड नंबर हो तो, ठीक है। या हम बोल सकते हैं ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन, इसका फैक्टर ए माइनस बी और ए प्लस बी होगा, ठीक है, इफ एन बराबर इवन नंबर। बात समझ आ रही है? तो ये इस तरह से हमारे इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा, एक क्वेश्चन लेके देखते हैं इस पे, देखो इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा, ये मिटा देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है कॉमन फैक्टर, इससे कई जगह आप क्वेश्चन कर सकते हैं। देखो मान लो उसने बोल दिया थ्री की पावर ट्वेंटी वन प्लस फाइव की power forty two is divisible by किससे, ऑप्शन दे दिए, option A three, B ten, C fifty one और डी ट्वेंटी एट, ये ऑप्शन दे दिए। उसने बोला ये किससे किससे डिविजिबल है, किससे, इससे थ्री की पावर ट्वेंटी वन और प्लस फाइव की पावर फोर्टी टू को किससे भाग दे सकते हैं, किससे पूरी बार डिवाइड हो जाएगा। अब ध्यान दो जरा, हमने क्या किया, तीन की पावर ट्वेंटी वन प्लस, इसे मैंने पहले लिखा पाँच की पावर दो और ट्वेंटी वन, बयालीस को तोड़ दिया मैंने, ठीक है। अब क्या हो जाएगा ये तीन की पावर ट्वेंटी वन प्लस पच्चीस की पावर ट्वेंटी वन। अब देखो ए प्लस बी के रूप में आ गया ये, ए की पावर एन प्लस बी की पावर एन, और मैंने क्या बोला था, इसका एक फैक्टर क्या होता है ए प्लस बी, यदि एन क्या हो, एन क्या हो, ऑड नंबर हो, एन ऑड नंबर है, इसका ए प्लस बी एक फैक्टर होगा। मतलब फैक्टर क्या होगा, फैक्टर किसे बोलते हैं, जिससे नंबर में भाग जाता है उसी को फैक्टर बोलते हैं। तो वो पूछ वही रहा है, तो तीन और पच्चीस और तीन कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, तीन प्लस पच्चीस इसका एक फैक्टर होगा ना, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, इसका मतलब अट्ठाईस से मैं इसमें पूरी पूरी तरह से भाग दे सकता हूँ। बात समझ आ रही है? वहाँ पे अगर सात होता या चौदह होता उससे भी हम भाग दे सकते थे, या अट्ठाईस की जगह सात और चौदह हो जाता तो हमारा वो भी आंसर हो सकता है, ठीक है। इस तरह से कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। फिलहाल इतना ही रखते हैं, ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें, और अगले वीडियो में देखते हैं क्या पढ़ाते हैं, ठीक है। अगर किसी को मैसेज वगैरह करना है, कुछ और विशेष टॉपिक पढ़ाना है तो बता देना मैसेज करके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है।